आप देख रहे हैं सब्जेक्ट गो। इस वीडियो में हम सीखेंगे विंडो 11 में फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम जैसे ऐप को इंस्टॉल कैसे करते हैं। जैसे मान के चलिए आप अपने फ़ोन में फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और ट्विटर जैसे ऐप को आसानी से चलाते हैं, उसी तरह से आप चाहे तो अपने computer में भी चला सकते हैं। बस करना क्या होगा कि जो भी आप अपने computer में चलाना चाहते हैं, जैसे कि फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया या फिर इंस्टाग्राम हो गया, तो उस ऐप को आप जो इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद उसमें अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन करके चला सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि आप जो विंडो 11 में इस तरह के ऐप को इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। तो देखिए जो भी ऐप आप इंस्टॉल करना चाहते हैं उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद उस ऐप का नाम यहाँ पे टाइप करेंगे। जैसे मैं इंस्टॉल करना चाहता हूँ फेसबुक, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा फेसबुक। तो मेरे computer में देखेंगे फेसबुक इंस्टॉल नहीं है। तो आप फेसबुक ऐप इंस्टॉल करने के लिए क्या करना होगा, देखिए किसी भी ऐप को computer में इंस्टॉल करने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है कि आप किसी ब्राउज़र में जाके वहां पे सर्च करके उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद डबल क्लिक करके उसे इंस्टॉल करना होता है, जो कि मैंने आपको पहले कई वीडियो में बताया है कि computer में किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कैसे करते हैं। तो उस तरह से आप जो है उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे आपको बता भी देता हूँ। जैसे मान के चलिए मुझे फेसबुक इंस्टॉल करना है तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा Facebook download for PC. PC के लिए डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डेस्कटॉप लिख के डाउनलोड कर सकते हैं। तो फेसबुक जब डाउनलोड कर लेंगे फेसबुक का सॉफ्टवेयर यानी कि ऐप, उसके बाद उसको जो है डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन ये तरीका जो है बहुत से लोगों को करने में थोड़ा सा दिक्कत आता है, तो इसलिए मैं ये तरीका आपको नहीं बताने वाला हूँ। इस वीडियो में इससे भी आसान तरीका आपको बताता हूँ कि कैसे आप करेंगे। अगर आपके computer में विंडो टेन या विंडो इलेवन है तो उसमें बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पे जाना आपको स्टार्ट में, और स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखना है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर कहाँ पे लिखा हुआ है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, इसे ओपन करेंगे। अगर ये आपको यहाँ पे नहीं मिलता है तो यहाँ पे ऑल ऐप्स में क्लिक करके और उसके बाद यहाँ पे चले जाएंगे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, यहाँ पे सर्च कर लेंगे, आप देख लेंगे कहाँ पे है, या फिर यहाँ पे ऊपर टाइप करेंगे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, इस तरह से टाइप करेंगे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर। उसके बाद ये ऐप आ जाएगा आपके सामने माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, इस पर क्लिक करेंगे, ये ऐप ओपन हो जाएगा। लेकिन ओपन होते समय ये आपसे जो है ईमेल आईडी और पासवर्ड मांगेगा। यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड आप डालेंगे, जिस ईमेल आईडी और पासवर्ड से आप जो एक्सेल या एमएस चला रहे हैं, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होना चाहिए आपके पास आउटलुक का, तो वो जो है हॉटमेल या आउटलुक करके होगा आपका ईमेल आईडी, वो यहाँ पे डाल के आप लॉगिन कर लेंगे। अगर लॉगिन पहले से होगा तो इस तरह से हो जाएगा जैसे मेरे सामने यहाँ पे खुल के आ गया है, और आपके सामने अगर नहीं आता है ये साइन इन करने के कहेगा तो यहाँ पे साइन इन कर लेना है आपको। उसके बाद देखिए यहाँ पे होम है, होम में देखेंगे तो इससे बहुत सारे ऐप्स यहाँ पे आपको दिखाए जा रहे हैं। जो भी पॉपुलर ऐप है वो सभी यहाँ पे मिल जाते हैं आपको, गेम भी मिल जाता है यहाँ पे। उसके बाद ऐप्स में जाएंगे यहाँ पे, तो ऐप्स में भी देखिए बहुत सारी चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। देखिए इस तरह से बहुत सारे ऐप्स हैं। ये वो ऐप्स है जो कि बहुत ही ज़्यादा लोग डाउनलोड कर रहे हैं, ठीक है। तो वो सबसे पहले आपको यहाँ ऊपर दिखाया जाता है। उसके बाद यहाँ पे गेम है, गेम में क्लिक करके गेम देख सकते हैं। जो भी गेम आप डाउनलोड करना चाहते हैं अपने computer में खेलने के लिए वो गेम डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन और है लाइब्रेरी, इस पर क्लिक करते हैं।
देखिए लाइब्रेरी में वो चीज़ दिखाता है जो आपने पहले से अपने computer में इंस्टॉल कर रखा है, यानी कि डाउनलोड कर रखा है। जैसे कि मैंने व्हाट्सअप जो है ये डाउनलोड कर रखा है पहले से अपने computer में, व्हाट्सअप बीटा भी और व्हाट्सअप भी, ये दोनों ऐप मेरे computer में पहले से डाउनलोड है। तो ये जो है यहाँ पे लाइब्रेरी में आपको दिख जाता है। उसके बाद सिंपल आपको क्लिक करना है होम में, और किसी भी नए ऐप को इंस्टॉल करने के लिए होम में ही रहना है आपको, और उसके बाद यहीं से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि मैं इंस्टॉल करना चाहता हूँ फेसबुक, तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ फेसबुक कहाँ पे है। ये मैंने टाइप किया फेसबुक और उसके बाद एंटर करेंगे तो फेसबुक ऐप जो है वो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा। जब भी आप इस तरह से ऐप का नाम यहाँ पे टाइप करके और एंटर करेंगे तो वो ऐप अगर होगा यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे तो वो इस तरह से आ जाएगा। आने के बाद आपको ये देखना है डाउनलोड और इंस्टॉल करने से पहले कि वो ऐप कौन सी कंपनी का है, यानी कि वो ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट है। जैसे कि फेसबुक, देखिए फेसबुक ऐप जो वो मेटा कंपनी का है, तो ये यहाँ पे मेटा लिखा हुआ आ रहा है, देख सकते हैं इस तरह से मेटा है यहाँ पे, ठीक। अगर फेसबुक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मेटा आ गया लिख के, यानी कि ये ऐप सही में मेटा कंपनी का ही है, ऑफिशियल ऐप। तो यहाँ पे करेंगे आप गेट पे क्लिक। गेट पे क्लिक करने के बाद ये जो है आपके computer में अब इंस्टॉल होना शुरू हो गया है। देख सकते हैं ये जो इंस्टॉल हो रहा है इस तरह से, ये थोड़ा सा समय लेगा, उसके बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा। इसके बारे में स्क्रीनशॉट देखना है आपको तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। नीचे इस ऐप के बारे में डिटेल भी देख सकते हैं, इसका रिव्यू वगैरह यहाँ पे दिया रहता है इस तरह से। तो देखिए ये ऐप जो है यहाँ पे इंस्टॉल हो गया। इंस्टॉल होने के बाद यहीं से आप ओपन कर सकते हैं या फिर अपने computer में जाएंगे यहाँ पे स्टार्ट पे और स्टार्ट पे क्लिक करके यहाँ पे देखेंगे कि फेसबुक यहाँ पे कहाँ पे है, या फिर यहाँ पे सर्च कर लेंगे फेसबुक। ये देखिए अगर इंस्टॉल होगा तो यहाँ पे आ जाएगा, अगर इंस्टॉल नहीं होगा तो यहाँ पे दिखाएगा कि इंस्टॉल कीजिए। तो इंस्टॉल है इसलिए यहाँ पे आ गया फेसबुक ऐप, इस पे क्लिक करेंगे आप। उसके बाद ये आपसे जो है कुछ परमिशन मांगेगा, तो ये परमिशन को आप अपने हिसाब से देख सकते हैं और उसके बाद अलाउ कर देंगे यहाँ पे आप। मैं अभी इसे कर देता हूँ don't allow. उसके बाद ऐप इंस्टॉल हो गया। उसके बाद इस तरह से देखिए यहाँ पे जो है आपको क्या करना है, लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपसे ये मांगेगा, यानी कि यूजर नेम और पासवर्ड, तो वो डाल के लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने देखिए इस तरह से खुल के आ जाएगा। इस तरह से आप जो है ऐप को चला सकते हैं, देखिए इस तरह से। तो मैं अभी इसे क्लोज कर देता हूँ। अभी कोई और ऐप जो है इंस्टॉल करके देखते हैं। जैसे इंस्टाग्राम आपको इंस्टॉल करना है तो इंस्टाग्राम के लिए यहाँ पे टाइप करेंगे इंस्टाग्राम। ये देखिए इंस्टाग्राम आ गया, ये भी यहाँ पे इंस्टाग्राम का ही है ये। उसके बाद करेंगे गेट पे क्लिक। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से जो भी ऐप आप इंस्टॉल करेंगे वो ज़्यादातर जेन्युइन ऐप ही यहाँ पे होते हैं, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट जो वो डुप्लीकेट या जो कि प्राइवेसी का जिस पे खतरा रहता है उस तरह के डुप्लीकेट और बेकार के ऐप को जो है ये अलाउ ही नहीं करता है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर। तो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से जो भी ऐप आप इंस्टॉल करेंगे अपने computer में वो ज़्यादातर जो है सुरक्षित ऐप होते हैं। तो यहाँ पे इंस्टाग्राम जो इंस्टॉल हो गया, अब इसे करेंगे ओपन। तो देखिए यहाँ पे ये इस तरह से आ गया, ये भी परमिशन मांग रहा है आपसे। परमिशन आप जो अपने हिसाब से देखेंगे, पढ़ेंगे और अलाउ कर देंगे। मैं अभी यहाँ करता हूँ don't allow. उसके बाद ये आपसे कहेगा कि अपना जो यूजर नेम यहाँ पे डालिए और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप जो है इसे भी चला सकते हैं। तो इस तरह के बहुत सारे ऐप जो होते हैं वो आप अपने विंडो में इंस्टॉल कर सकते हैं आसानी से। विंडो 11 हो या विंडो 10 हो, दोनों में जो है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर इसी तरह से चलता है, दोनों में इंस्टॉल कर सकते हैं।
तो इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की और भी नए वीडियो देखने और सीखने के लिए सब्जेक्ट गो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और देखते रहिए सब्जेक्ट गो और सीखते रहिए।